फ्रेंड्स, अगर आपकी हाल फ़िलहाल में जो है वो डिलीवरी होने वाली है तो आपको अपने Hospital Bag me kya kya सामान लेकर जाना चाहिए। बहुत सारी मदर ऐसी होती हैं जो भूल जाती हैं, तो इसलिए जो है ना फ्रेंड्स मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आपको एक भी चीज़ जो है वो स्किप ना हो जाए। अगर आपको स्क्रीनशॉट चाहिए फ्रेंड्स तो ऐसे करके जो है वो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और मैं आपको बता दूं, सबसे पहला है हॉस्पिटल की जो आपकी रिपोर्ट्स है ना फ्रेंड्स, वो आपको ज़रूर रखनी है, क्योंकि जब लेबर पेन स्टार्ट होता है ना तो सबसे पहले जो है ना ये हॉस्पिटल जो रिपोर्ट होती है हमारी, जो भी हमारा चेकअप हुआ होता है सबसे थर्ड मंथ से लेके पूरे नाइन मंथ तक, वो रिपोर्ट जो है आपको कलेक्ट करके रखनी है। उसके बाद है फ्रेंड्स टूथब्रश भी आपको रखना है, टूथपेस्ट भी आपको रखना है, ठीक है। बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पे ये सामान नहीं दिया जाता है और बहुत सारे ऐसे हॉस्पिटल होते हैं जहाँ पे जो है ना वो सामान जो है वो दिया जाता है। इसके बाद है आपको पैड रखने हैं, क्योंकि अगर आपको ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा होती है, आपको पता ही है, तो आपको ना पैड भी रखने हैं। और पैड के साथ साथ जो है ना फ्रेंड्स, पैड वाली पैंटी भी आती है, तो आप पैड वाली पैंटी भी ले सकते हैं। जैसे बच्चे को हम डायपर पहनाते हैं ना, ऐसे पैंटी भी आती है, तो मैं आपको स्क्रीन पे लगा दूंगी, तो वो आप देख लीजिएगा, आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। बाकी मैं अपने Hospital Bag में जो है आपको बता ही दूंगी कि मैंने क्या क्या रखा है। इसके बाद हैंड वॉश भी आपको चाहिए, आप हाथ वगैरह जो है वो साफ़ कर सको। और सैनिटाइज़र भी आपके पास ज़रूर होना चाहिए, क्योंकि हॉस्पिटल में बहुत ज़्यादा जो है वो हाइजीन फॉलो आपको करनी होती है। यहाँ पे मोबाइल और मोबाइल का चार्जर जो है आपको ज़रूर रखना है, क्योंकि कभी भी जो है इमरजेंसी पड़ सकती है आपको। इसके बाद जो है फ्रेंड्स स्वेटर रखना है, जो भी अगर आपकी सर्दी में, सर्दी में डिलीवरी है अभी, तो आप स्वेटर रख लीजिए, क्योंकि बच्चे जो हमारा शरीर होता है, माँ का शरीर जो होता है ना, वो कमज़ोर हो जाता है, तो इसलिए जो है ना स्वेटर पहनना है आपको। उसके बाद जो है वाटर बोतल, वाटर बोतल ना फ्रेंड्स वो वाली लेनी है जैसे कि जिसके अंदर आप गर्म पानी जो है वो भर के रख सकते हैं ना, मतलब कि थर्मस टाइप का जो होता है ना, ये वाली बॉटल आपको रखनी है ताकि आप गर्म पानी जो है डिलीवरी के बाद पी सके। इसके बाद आपको जो सूखे वाले वाइप्स होते हैं ना, वो आपको रखने हैं, बहुत काम पड़ता है इस चीज़ का। उसके बाद है फीडिंग गाउन, आपने अगर फीडिंग गाउन ली है तो अच्छी बात है, अगर नहीं है तो कोई बात नहीं, जो आपने गाउन पहना है उसी से जो है ना अपने आंचल को ढक के बच्चे को दूध आप पिला सकते हो। इसके बाद है आपको कान ढकने के लिए जो है ना स्कार्फ चाहिए होता है, या फिर आप यहाँ पे जो है ना कान ढकने के लिए, सर को बांधने के लिए जो है ना आप या तो फिर कैप ले सकते हैं, टोपा जिसको बोलते हैं वो ले सकते हैं, या फिर आप कोई भी जो है ना सर पे बांधने के लिए ले सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो है ना टॉवल आपको लेना है, और हाथ पोंछने के लिए चाहिए या फिर आपको कॉटन का भी ले सकते हैं आप, तो इन दोनों में से कोई सा भी ले लीजिए।
इसके बाद है फ्रेंड्स आपको शॉप साबुन लेना है, कंघा भी आपको रख लेना है, आपको जो है ना हेयर ऑयल रखना है, फेस क्रीम अपनी रखनी है, रबड़ बैंड रखना है, क्लिप रखनी है, क्लचर, लिप बाम रख सकते हो और एक नाइटी वो रखनी है फ्रेंड्स, या फिर आप वो ड्रेस रखिए जो आप हॉस्पिटल से घर पे जब आएँगे ना तब आप पहन के आएँगे, इसको वो रखिए। और जो भी आपकी मेडिसिन चल रही है ना फ्रेंड्स, आयरन की, कैल्शियम की या शुगर की या फिर थायराइड की, तो वो भी लेकर के जानी है। वो जो मेडिसिन है ना आपकी कंटिन्यू रहती है। इसके बाद जो है आपको जो है एक स्लीपर जो है ज़रूर रखनी है। इसके बाद जो है आपको ब्रा लेनी है फ्रेंड्स, जो साइज़ आप पहन रहे हो ना इससे एक नंबर या दो नंबर बड़ा जो है आपको ब्रा लेना है, क्योंकि आपके जो ब्रेस्ट है वो थोड़े हैवी हो जाएँगे जब आपकी डिलीवरी हो जाएगी, तो इस चीज़ के लिए ज़रूर चाहिए होता है। इसके बाद होता है फ्रेंड्स कमर के ऊपर अगर आपका सिजेरियन होगा या फिर नॉर्मल डिलीवरी भी होगी तो आपको बेल्ट जो है, जो कमर के ऊपर बांधते हो बेल्ट ज़रूर चाहिए होती है, तो वो भी आपको रख लेना है। ये है फ्रेंड्स ब्रेस्ट पैड, जो आपकी जैसे कि जब हम बच्चे को दूध पिलाने लगते हैं ना तो हमारा दूध जो है बहुत ज़्यादा आने लगता है, तो हमारे कपड़े वगैरह ख़राब हो जाते हैं। तो ये एक पैड आता है जो आप ब्रा के ऊपर जो है ना, ब्रा के अंदर से जो है वो लगा सकते हैं। तो इसका भी मैं आपको पिक्चर दिखा दूंगी, अगर आपको लेना हो तो ले लीजिएगा। एक ब्लैंकेट आप रख लीजिएगा। एक ब्लैंकेट के साथ साथ जो है ना फ्रेंड्स आपको जो है ना एक यहाँ पे ना मतलब कि चादर जो होता है ना वो भी लेना है, क्योंकि कई बार क्या होता है ना कि हमें बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो जाती है तो हमारे जो है ना चादर वगैरह जो है वहाँ पे ख़राब हो जाते हैं, तो आप, आप चेंज कर सकते हो, तो अच्छी बात है, तो आप लेके जाना। उसके बाद जो है सॉक्स आपको ज़रूर लेके जानी है, क्योंकि बोलते हैं जच्चा और बच्चे का शरीर जो है बहुत नाजुक हो जाता है, तो आपको सॉक्स ज़रूर लेके जानी है। यहाँ पे मैंने लिखा है फ्रेंड्स फ्रंट बटन नाइटी जो होती है ना, जो आगे से नाइटी खुली हो, जिसका आगे से चैन लग रही हो या फिर बटन लग रही हो, वो वाली नाइटी आपको चाहिए होती है, क्योंकि आप जो है बच्चे को दूध पिलाने के लिए अपने आप को रेडी कर रहे हैं इस टाइम पे। और इसके बाद है फीडिंग कवर भी आता है, बहुत जगह आपने देखा होगा, जो मतलब कि माँ का, हम तो इंडियंस हैं फ्रेंड्स, तो हम माँ के आंचल में ही बच्चे को छुपा करके जो है वो दूध पिला लेते हैं, बट इसका कवर भी आता है। इसके बाद हमारी एक लेडीज़ों की बहुत अच्छी चीज़ होती है, वो होता है मेकअप किट, बिंदी और बिंदी, लिपस्टिक, लिप बाम वगैरह जो मैंने आपको बताया ना, ये सब चीज़ें वो आपको ज़रूर रख लेनी है, क्योंकि थोड़ा सा टचअप भी हमको करना होता है भाई। इसके बाद कहीं कहीं पे ना फ्रेंड्स प्लेट नहीं मिलती है, ग्लास नहीं मिलता है, स्पून नहीं मिलती है, कटोरी नहीं मिलती, तो ये भी जो है ना आप रख लीजिएगा अपने बैग में। उसके बाद है ओल्ड नाइटी जो होती है आपकी, अगर जो आप घर से पहन के जाएंगे ना वो आप लेकर के पहन के जाइए, या फिर आप सूट पहन के जाइए, आप कुछ भी पहन के जाइए, तो वो मैंने यहाँ पे लिखी है। उसके बाद है फ्रेंड्स फेस वॉश, वहाँ पे हॉस्पिटल में तीन चार दिन रुकना पड़ता है, तो पता नहीं उनका साबुन वाबुन कैसे होता है, तो अपना फेस वॉश ज़रूर लेके जाइए। और यहाँ पे जो भी आपके आइडेंटिफाई प्रूफ है ना वो भी आपको लेके जाने हैं, उनकी फ़ोटो कॉपी भी लेकर के जानी है, ताकि वहाँ पे सब कुछ मांगते हैं, आधार कार्ड वगैरह वगैरह, तो वो आपको ज़रूर चाहिए होता है।
तो ये वो लिस्ट थी फ्रेंड्स जो आपको अपने Hospital Bag में जो है वो रखनी होती है। तो इसलिए मैंने लिस्ट बनाई। अगर आपकी अभी डिलीवरी हाल फ़िलहाल में होने वाली है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसके साथ जो है ना फिर जो जो सामान आपके पास है तो उसमें टिक लगा लीजिए, जो सामान आपके पास नहीं है तो वो आप मंगा लीजिएगा। तो इसलिए जो है मैंने आपके लिए ये लिस्ट बनाई, लिस्ट मैंने अपने लिए भी बनाई है और क्या क्या चीज़ मैं कैसे कैसे रखूँगी ये मैं आपको बता दूँगी।